जाहिंद मेरे पेरे सातियों कैसे हो आप सब करता हूँ सब बच्चोंगे आप लोग की त्यारी बहुत परजस तरीके से चल रहा होगा जब से टेंटेटी वैकेंसी जो दिया है तब से मेरे पेरे बच्चों का जो हालात है उसा पदरता जा रहा है क्यों ऐसा हो रहा है आपको भी पता है मेरे हाज नहीं कई दफ़ा आई है पचास हजार चालिस हजार तीस हजार तक वैकेंसी आती लेकिन इसकी जाती है और एस्टेट में भी कैटेग्री बाइद दी जाती है और जेनरल एरिया बाटा जाता है फिला जुला करकर बात करें तो हर स्टेट में मेरे काटेग्री बाइज जो होता है अच्छों का दिमाग में एक चल रहा है कि सरी अब सब्पोच करें जारकन के जार्कन के मात्र मेरे मेरे में में अब यहां पर बच्चे कई ऐसे हैं अगर बात करें कि से टोटल तो यह 32 वेकेंसी दिया हुआ है और यह 32 वेकेंसी दखबख फाइट करने वाले बच्चों के इतनी है और बढ़ने वाले बच्चों के इतनी है तो लेके चली सरक कम से कब 15,000 मीनिमा पंद्रा हजार बच्चे जो है पोस्ट के लिए लड़ रहे हैं क्या आपको यह समझता है कि पंद्रा हजार जो बच्चे रहे हुए हैं तो 15,000 बच्चे चाबील है अब मैं गरें जीकर करूँगा इसकी पोस्ट अगर बढ़ी भी बोला कि सर 40,000 पोस्ट इसका देखा जाएगा अगर 40,000 पोस्ट अभी मेरे पैरे बच्चों के नीरूपी कर दिया गया है क्या नीरूपी तो बढ़ेगी क्या डाटा दिया गया मेरे बच्चे आपको देख को समझेंगा पर यह नियुक्त आप मेरे बच्छों कभी भी कालेंडर में जाहिए अपना अब लिए अपना अब लिए अपर डाटा दिया जाता है वहां पर यह पिर पूरा दिया निरूपी जहां पर 32 मेरे बच्छों आपर केटेगरी में सीटे तो महां पर लगबग 50 हो जाए या साथ हो जाए जदा थोड़ी होगा याद रखना यह 15,000 बच्चे सिर्फ देखने वाले लोग हैं इन में मेरे बच्छों वेकेंसिस की संख्या मात रकर लिफाइट करने वाले बच्छ अब मैं रियलिटी बताओं भीड नहीं है बढ़ने वाले बच्छों का रियल जो मैं रिजल्ट देता हूं टेस्ट का रिजल्ट आता है मेरे बच्छे तो लगबग 10 या 12 पच्छे का ही बहतर रिजल्ट आपाता है समभपता लगता है कि चलो एक सीट को फाइल कर पाएग का हमने 65 कोशनों के बारे में जिकर किया 130 बोल रहा है सर अभी हम लोग मार रहें टेस्ट तो सर हमारा से लेकि 110 आ जा रहा है अरे बहल बुडबग जो बच्छा 100 नमर ला रहा है 110 ला रहा है इस बच्छा को 130 बोलोगे लाने कहां ला पाएगा भाई 10 सल पढ़ा लेगा तो इतना में पूरा जीवल घट ना बहारा 15 सल खपा लिए आप 100 नमर से 110 नमर ला रहें क्या आपको लग रहा है कि दो मैने पढ़के 30 नमर बढ़ा लेंगे 20 नमर इतना असान होता ना मेरे बचे कॉंपटिशन इतना असान होता ना कॉंपटिटिटिव कोश्चन तो भारत के हार एक युवा ना जॉब ले लिए लेकर बढ़ा रहा रहा था ठीक है इतना असान नहीं है जितना बोल देते हो कि सर मैं तो नमर बढ़ा लूंगा अभी 100 नमर आ रहा ना दो मैने में 140 ले आउंगा मेरे बाई दो मैने बाद मैं याद रखना इतना ब्याकार हो जागा कि अब देखे क्या हो अब ने ने बच्चे हो जो बच्चे रियल पुराने उन्हें पता पुछना ना कि 0.5 नमर कितना अब से बढ़ता है इतना महनत करने के बाद मेरा एक नमर से दो नमर ग्रोथ होता है उन बच्चों को जाकर पुछो जो जीवन भर अपनी महनत लगे हु आपको फाइट इतनी वेकेंसी में ही करने पड़ेगी ज्यादे ज्यादे कितना बढ़ेगा दस बारा पंदरा बीस आपके कटेग्री में इतना ही तो बढ़ेगा इसलिए मेरी एक रिक्वेस्ट होगा कि मेरे बचों तैयारी जबर्चस तरीकस रखिए देखिए आज मैं आप लोगों से जिकर करूंगा मेरे बचे कि आज आप लोगों को रात दस बजे जरूर जूड़िएगा रिजनिंग का लाइव टेस्ट है और कल भी है आज और कल दो दीन है जरूर जूड़िए रिजनिंग का लाइव टेस्ट में क्यों ऐसा बोलता हूं कि मेरे बचों प्रैक्टिक से ही परफेक्ट बनेगा इंसान आप लाइव क्लास कई देख लीजिए लेकिन जब तक आप अपने पैरों पर महित्र नहीं दीजिए गा ना खड़े ह वैल्यू में कितनी है आपकी क्या उकात है पढ़ाई गया ममले में तो जरूर जूड़िए का लिंक हमने कमेंट बॉक्स दिस्क्राइब फ्री और कॉश्ट में कुछ नहीं करना है लाइव टेस्ट में जूड़िए आपने बहु दिया होगा लेकिन लाइव टेस्ट का मज इसलिए है कि पोस्ट बढ़ेगी और पोस्ट बढ़ेगी तो कितनी बढ़ेगी मैं इसले काटेगरी से कटेग्री बाइज जहां पर बहुत कम कम सब्सक्राई कही One यहोफिस्व कंश। csak करना हो इन जगों पे कैसे होगा तो भाई आपको seems the Bridge करना जबर जबजर्जस तरीके से ठीक है ? , कुझा सान होता ना competition तो हर एक गषा जॉब लेके बठा हुआ ? , महनत करिए दिल से महनत करिए मेरे बचिए ठीक है वीडियो अच्छा लगात वीडियो को लाइक से दोनों करिएगा मिलते हैं नेक्स टूड़ी वारत थांक्यू पूस्ट पूर्मी गैस बावाइए